Welcome to the channel dear students. As usual जो हम आज डिस्कस करेंगे वो आपके class 9th की बुक बीहाइव का जो चैप्टर है reach for the top, उसका सेकंड पार्ट Maria Sharapova. तो चलिए स्टार्ट करें। लास्ट वीडियो में हमने जो डिस्कस किया था वो था संतोष यादव, जो कि इसका फर्स्ट पार्ट था, और अगर आपने उसे वॉच नहीं किया है तो जो उसका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, यू कैन चेक देयर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Maria Sharapova के बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ कर देंगी। उनके पहनने के कपड़ों के तरीके से, उनकी जो हमेशा रेडीनेस वाली जो स्माइल है, इन चीज़ों को देख करके आप गैस नहीं कर सकते कि उनमें क्या-क्या खूबी हैं। एक्चुअली में जो उनके अंदर सरप्राइज़ कर देने वाली चीज़ थी, उसी के बदौलत वो 2005 में टेनिस में सबसे नंबर 1 की महिला खिलाड़ी बन गई थी ये। और ये बहुत ही कम टाइम में हो गया था, उन्होंने बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लिया था नंबर 1 बनने में। और कह रहे हैं कि इन्होंने अपनी एज के अकॉर्डिंग, जबकि वो अपनी एज में कम थी, लेकिन ये उससे भी ज़्यादा सेक्रीफाइस करके गई और उन्होंने बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया। और कह रहे हैं कि इन्हें जब इन्होंने अपना, अ, प्रोफेशनली टेनिस स्टार्ट किया तो बस स्टार्ट करने से सिर्फ 4 साल का वक्त लगा और ये नंबर 1 की पोजीशन में आ गई। इनका जो हार्ड वर्क था वो लगभग 9 साल पहले ही स्टार्ट हो गया था और इतनी एज में इन्होंने ये सब कुछ सीख लिया था जितनी एज में कोई भी सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार ना हो। ये केवल 10 साल की थी और इन्होंने अपना 10वां बर्थडे भी नहीं मनाया था और इनको ट्रेनिंग के लिए अमेरिका भेज दिया गया। और उनकी माँ जो थी वो उनके साथ नहीं जा पाई थी और उनके फादर यूरी वो उनको लेकर के गए और कहते हैं कि जो उनकी सफलता का रास्ता था वो उनके फादर ने ही बनाया था। और उनकी माँ येलेना उनके साथ नहीं जा सकी थी बिकॉज उनका वीज़ा रेस्ट्रिक्शन था, इट मीन्स उनका वीज़ा पास नहीं हुआ था। दूसरी चीज़, वो अपनी माँ से 2 साल बिल्कुल अलग रही। वो ये बोलती हैं कि जब मैं छोटी थी तो मैं बहुत ज़्यादा अपनी माँ को याद करती थी और, अ, मैं अपने पेरेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी, उनकी बहुत याद आती थी। और मेरे फा-, फादर वहाँ थे लेकिन मेरी ट्रेनिंग में कोई प्रॉब्लम ना हो इसलिए वो हमेशा पूरा काम करते थे और हमसे जल्दी मिल, मिल भी नहीं पाते थे। वो ये कहती हैं कि मैंने अपनी छोटी सी उम्र में ये सीख लिया था कि अगर टेनिस में एक्सीलेंस चाहिए तो उसके लिए कोई ना कोई कीमत चुकानी पड़ेगी। वो बोलती है कि जब मैं छोटी थी तो मैं रात में 8 बजे सो जाती थी और जो दूसरे प्रैक्टिसर्स थे टेनिस के वो रात में 11 बजे आ जाते थे और मुझे जगा करके कहते थे कि पूरा कमरा व्यवस्थित करो, उसको अरेंज करो और उसे साफ़ करो।
लेकिन उनका जो ये बिहेवियर था, मैं उससे तनाव में नहीं आती थी, बल्कि इससे मुझे माइंड मेरा बहुत ज़्यादा टफ हो गया। मैं इन चीज़ों से बिल्कुल लड़ना सीख गई, एकदम सशक्त हो गई कि मैं इन चीज़ों से को सहन करते करते मैं पीछे नहीं जाऊँगी कभी भी अपने, क्योंकि उन्हें पता था कि मुझे क्या चाहिए और उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा। वो ये बोलती हैं कि अगर इस तरीके का जो अमानवीय व्यवहार मेरे साथ किया गया था या इस तरीके की जो मेरी इंसल्ट की गई थी, मैं तो और भी ज़्यादा इसे सहन कर सकती थी अपने लक्ष्य को पाने के लिए। जो उनकी मेंटल टफनेस थी वो प्रेजेंट टाइम में भी बिल्कुल उनके अंदर एक्टिव है। 2004 में जब उन्होंने विम्बलडन में जो उनका सिंगल्स का खिताब था जब जीता, तो कह रहे हैं कि उनका ये जीतना बहुत रैपिडली उनका जो स्कोर था वो बहुत तेज़ी से ऊपर गया और 2005 में ये नंबर वन प्लेयर बन गई। उनका जो साइबेरिया के जो एक स्नो फील्ड्स थी, वहाँ से लेकर के टेनिस की ऊंचाई तक जाना, इनके हार्ड वर्क ने उनके साथ के लोगों का प्लस उनके जो फैंस थे, टेनिस फैंस थे, उनके दिलों में अपनी अच्छी सी जगह बना ली थी। और हाँ, उनका जो स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलना प्लस जब उनसे कुछ पूछा जाए तो वो सीधे सीधे जो जवाब देती थी उनसे तो बिल्कुल ये क्लियर हो जाता था कि सेक्रीफाइस पूरी तरीके से सफलता के लिए बेसिक नीड है। वो ये बोलती हैं कि मैं बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हूँ और मैं बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करती हूँ, ये मेरी ड्यूटी है और यही उनके सक्सेस का मंत्र है। हालांकि शारापोवा हमेशा अमेरिकी लैंग्वेज में बोलती हैं, लेकिन वो कहती हैं कि मैं रशियन हूँ और मेरे खून में सिर्फ रशिया है। हाँ, ये मैं जानती हूँ कि जो यूएसए वो मेरे जीवन का बहुत बड़ा पार्ट है, लेकिन जो मेरी नागरिकता है, जो मेरा खून है वो रशियन ही है और मैं रशिया के लिए ओलंपिक खेलूँगी अगर वो चाहें तो। बस इसके बाद में वो ये बोलते हैं कि जैसे उनके जो उनका टीनेजर पीरियड चल रहा था, उस टीनेज पीरियड में अदर जो टीनेजर्स होते हैं उनके मन में जो भी जो भी उनकी फॉन्डनेस होती है, जो भी उनकी पसंद होती है, उसी तरीके से Maria Sharapova के अंदर भी थी। उनको भी फैशन, सिंगिंग, डांसिंग, इन सब चीज़ों का शौक़ था और उन्हें आर्थर कोनन डॉयल की नॉवल पढ़ने का भी शौक़ था। उनका जो सबसे बड़ा जो उनका शौक़ था वो था कि इवनिंग टाइम में उन्हें गाउन पहनना बहुत अच्छा लगता था, सोफिस्टिकेटेड गाउन। और वो ये कह रहे हैं कि उनकी जो ये पसंद थी तो उनके खाने वाली जो पसंद थी उससे बिल्कुल भी मेल नहीं खाती थी, क्योंकि उन्हें खाने में जो पैन केक है उसमें चॉकलेट स्प्रेड होना चाहिए, प्लस जो ऑरेंज ड्रिंक है विथ फिजीनेस वो उन्हें पीना अच्छा लगता है। तो कह रहे हैं कि इन दोनों, इनकी जो ये दोनों पसंद थी वो बिल्कुल भी मैच नहीं करती थी इनकी पर्सनालिटी से। Maria Sharapova को हम किसी भी तरीके से कैटेगराइज नहीं कर सकते। उनका जो सक्सेस के प्रति जो उनकी मेंटल टफनेस थी, जो उनका सेक्रीफाइस था, उसी की बदौलत वो दुनिया के टॉप पर पहुंची। वो ये बोलती हैं कि हाँ, मैं जानती हूँ कि टेनिस एक स्पोर्ट भी और एक बिजनेस भी है। वो ये कह रही है, उन्होंने ये वाक्य इसलिए बोला क्योंकि कुछ लोग उनसे ईर्ष्या करते थे कि अब देखो वो कितनी फेमस हो गई हैं और कितना एक्सपीरियंस उनको मिल गया और किस तरीके से वो अपनी फेमसनेस को एंजॉय कर रहे हैं। तो वो ये बोलते कि हाँ, मैं ये मानती हूँ कि टेनिस स्पोर्ट है और प्लस टेनिस से पैसे भी मिलते हैं, ये एक बिजनेस भी है, लेकिन जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि नंबर वन बनना, और यही सपना था जो मुझे हमेशा आगे बढ़ाता रहा और मैं नंबर वन पर बन गई। सो दैट्स इट, आपका जो पार्ट होता है वो यहीं कंप्लीट है and we will discuss next chapter in next video. So keep watching. Thank you so much.